ये नजारा भारत जैसे प्रजातांत्रिक और वसुधैव कुटुम्बकम की संस्कृति वाले देश में ही दिख सकता है ये जो तस्वीर है वो हजारों साल की संस्कृतिक धरोहर की देन है कुरोना से जंग के लिए मास्क बनाये जा रहे हैं पहली नजर में सब कुछ बेहधी सामान निसा नजर आता है लेकिन जब गौर से देखते हैं तो समझ आता है कि सिलाई मशीन पर मास्क तयार करती महिला कोई और नहीं बलकि भारत की फर्स्क लीडी राश्ट्रपती रामनात कोविंद की पतनी सविता कोविंद है जो शक्ती हाट में फेस मास्क की सिलाई कर रही है ये मास्क वे दिल्ली के तमाम शेल्टर होम्स के लिए बना रही है देश की प्रथम महिला होने के नाते सविता कोविन जी आराम से राश्ट्रपती भवन में बैठ सकती थी लेकिन उन्होंने देश के कोरोना वॉरियर्स की मदद का रास्ता चुना ये पहल उनकी सादगी की निशानी तो है ही साथ ही लाखों लोगों के लिए सबक भी है